हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आप लोगों के लिए बाकला की एक और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि यकीन मानिए आप एक बार बना लिए bakla ki recipe ये वाली ना, तो आप हर बार इसी तरीके से ये रेसिपी बनाना पसंद करेंगे। बाकला तो हमारे शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो आप अपनी डाइट में बाकला को ज़रूर शामिल करें। तो चलिए इस रेसिपी को बना लेते हैं। तो यहाँ पे लगभग 50 ग्राम जितना मैंने बाकला लिया है। बाकला को अच्छे से मैंने धो लिया है। ये इस तरीके की फलियाँ होती हैं, जैसे कि मटर होते हैं ना, उसी तरीके से देखने में ये लगता है। तो इस तरीके से गुच्छे में ये लगते हैं। इसे कैसे साफ़ करना है चलिए देख लेते हैं। तो इस तरीके से ना चाकू से साइड में आप कट लगाएंगे तो इसके रेसे निकलते हैं। तो सेम प्रोसेस के साथ हम सारे बाकला को इसी तरीके से छील लेंगे। बाकला की बहुत सारी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, जिसको आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये भी रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप देख सकते हैं सारे बाकला को मैंने छील लिया है और इस तरीके से थोड़े बहुत दाग लगे रहते हैं, लेकिन ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरीके से इसमें दाग लगे रहते हैं। तो बाकला को अच्छे से मैंने धो ही लिया था। तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे मैंने एक कुकर लिया है, कुकर में हम ये बाकला डाल देते हैं। इसके साथ हम इसमें डालेंगे दो आलू। तो आलू को अच्छे से मैंने धो लिया है, छिलके के साथ ही हम कुकर में डालेंगे क्योंकि सारी चीज़ों को हमें बॉईल करना है। एक कटोरी पानी डालेंगे, ढक्कन लगा के कम से कम तीन से चार सीटी आने तक इसे हमें बॉईल कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो जब तक आलू और बाकला उबल रहा है, चलिए हम गैस पे इस तरीके की कोई सी भी जाली रखेंगे और टमाटर को भून लेते हैं। तो चारों तरफ से उलटते पलटते हुए हमें टमाटर को भून लेना है और इधर बाकला भी अच्छे से बॉयल हो गया है। तो किसी भी चाकू से हम इस तरीके से चेक कर लेंगे तो आप देख सकते हैं आलू हमारा अच्छे से बॉयल हो गया है। ये देखिए, तो एक एक करके हम आलू को निकाल लेते हैं और बाकला तो हमारा बॉयल अच्छे से हो ही गया है। तो बाकला का भी पानी छानते हुए इस तरीके से हमें इसे अलग निकाल लेना है। सारा पानी हमें अच्छे से निकाल लेना है। तो इस तरीके से हमने आलू और बाकला को अच्छे से बॉयल कर लिया है और इसे अब हमें ठंडा कर लेना है। तो जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए ना तो आलू को हमें छील लेना है। ये जो रेसिपी है ना बाकला की, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और एकदम uniquerecipe है। एक बार बना लिए तो आप हर बार इसी तरीके से ये रेसिपी बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो इधर मैंने आलू को छील लिया है और बाकला अच्छे से पक गया है, बॉयल हो गया है। तो आलू को सबसे पहले हमें छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लेना है ताकि जब हम मैश करेंगे ना तो ये अच्छे से मैश हो जाए और थोड़े से ये ठंडे भी हो जाए। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है ना, चलिए हम टमाटर को छील लेते हैं। इस तरीके से टमाटर को भून कर इसमें डालने से ना बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है, एकदम सोंधा सोंधा सा फ्लेवर आता है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर ये रेसिपी बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो टमाटर को मैंने छील लिया है, छीलने के बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं बार बार इसीलिए कह रही हूँ कि एक बार खा लेंगे ना तो आप हर बार इसी तरीके से ये रेसिपी बनाना पसंद करेंगे। तो इधर मैंने टमाटर को कट कर लिया है और सारी चीज़ें लगभग थोड़ी सी ठंडी भी हो गई हैं, तो इसे फटाफट से हम चलिए मैश कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बाकला और टमाटर हमारा मैश हो रहा है। ये थोड़ा सा अभी गर्म है, लेकिन मैं वीडियो बना रही हूँ ना, तो इसे फटाफट से हम चलिए इसे मैश कर लेते हैं। इसमें थोड़े बहुत हल्के फुल्के रेसे हैं ना, उसे हम निकाल लेंगे अगर आपको दिखे तो, वैसे नहीं है। और अच्छे से हमें इसे मैश कर लेना है। किसी मैशर से भी आप मैश कर सकते हैं, लेकिन हाथ से बहुत ही बढ़िया से ये मैश होता है। आपको मैं इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, ये देखिए। आधा टुकड़ा नींबू का रस हम इसमें डालेंगे, बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है, एकदम चटपटा सा फ्लेवर आएगा। नींबू के रस को अच्छे से मैंने निचोड़ लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, लाल मिर्च, अदरक, लहसुन, इन सबको बारीक कट कर लेना है। ये जो लाल मिर्च है ना, हरी मिर्च जो सूखने के बाद इस तरीके की हो जाती है ना, वही वाली हमें लाल मिर्च डालना है। बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अब हम इसमें डालेंगे मिर्ची के अचार का मसाला। अगर आपके पास आम का अचार हो तो वो भी डाल सकते हैं, जैसे आम के अचार का मसाला। तो मैं यहाँ पे मिर्ची के अचार का मसाला डाल रही हूँ, ये भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे भी। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और एक चम्मच जितना डालेंगे इसमें सरसों का तेल। इस तेल से ना ये जो हम बाकला का चोखा बना रहे हैं, बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है। सरसों का तेल हमें कच्चा ही इसमें डालना है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इसका टेस्ट आ जाता है। तो अच्छे से मैंने चोखा को मिक्स कर लिया है सारी चीज़ों को और आप देख सकते हैं चोखा का टेक्सचर कितना ज़्यादा बढ़िया आया है। तो इस तरीके से आप बाकला का चोखा बना सकते हैं आलू के साथ मिलाकर, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्टी बनता है। बाकला को खाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं मैंने दूसरी वीडियो में बता रखा है। अगर आप चाहें तो अलग से मैं इस पे वीडियो बना सकती हूँ आपके लिए, उसके लिए आपको मुझे कमेंट करना होगा। और कुछ लोग शायद बाकला के बारे में नहीं जानते हैं तो इंग्लिश में इसे fava beans कहा जाता है। आप लोग की तरफ इसे किस किस नाम से जाना जाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। कहाँ से आप ये रेसिपी देख रहे हैं ये जानकर मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.